हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं full size के जेंट्स दस्ताने बनाकर लाई हूँ। आज मैं आपको ये दस्ताने बनाना सिखाऊँगी कि ये कैसे बनाए गए हैं। फ्रेंड्स, ये दस्ताने बनाने में बहुत ही आसान है, न्यू बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकती हैं। जैसे हमारा ये एक दस्ताना बनाया गया है, सेम टू सेम हमारा दूसरा बनेगा, क्योंकि इसी दस्ताने को देखिए हम इस हाथ में भी पहन सकते हैं और इसको अगर हम इस तरह से कर देंगे तो इसे हम दूसरे हाथ में पहन सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस दस्ताने को बनाने के लिए मैंने ये तीन प्लाई वाली ऊन ली है और बॉर्डर बनाने के लिए इसमें मैंने दस नंबर की सिलाई ली है और बॉर्डर के बाद ऊपर फंदे बढ़ाने पर मैंने इसमें ये नौ नंबर की सिलाई यूज की है। दस्ताने बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 48 फंदे डाल लिए हैं। फंदे यहाँ पर मैंने डिजाइनर डाले हुए हैं। इस फंदे का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से देख सकती हैं। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने ये उल्टी बनाई हुई है। अगर आप भी इसी तरह से तीन प्लाई वाली ऊन से सेम दस्ताने बनाना चाहती हैं तो आप 48 फंदे डाल लीजिए और 10 नंबर की सिलाई ले लीजिए। लेकिन अगर आपकी ऊन इस तरह से नॉर्मल वाली है जिसमें तीन तार अलग-अलग नहीं होते हैं, ये वाली हो, ऐसी वाली ऊन में आप यहाँ पर बावन फंदे डाल लीजिए और बॉर्डर में 11 नंबर की सिलाई यूज कीजिए और बॉर्डर के बाद जब फंदे बढ़ाकर बुनेंगे तो आप 10 नंबर की सिलाई ले लीजिएगा। अब हम इसका ये देखिए बॉर्डर बनाएंगे। तो ये मैंने दो सिलाई बनाकर कंप्लीट कर ली है। आप भी पहले चाहे फंदे डिजाइनर डालो या नॉर्मल डालो, दो सिलाई उल्टी उल्टी बना लीजिए। अब एक फंदा देखिए इस तरह से उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। पूरी सिलाई आपने अब ऐसे ही बनाते जाना है, एक उल्टा और एक सीधा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक उल्टा और एक सीधा करते हुए मैंने पूरी सिलाई को बना लिया है। जब इसमें दो तीन सिलाइयाँ बन जाती हैं तो ये बॉर्डर दिखना इस तरह से शुरू हो जाता है। अब हमें उल्टी साइड से सिलाई को भी ऐसे ही बनाना है, एक उल्टा एक सीधा। लेकिन ये ध्यान में रखना है, देखिए जो फंदा इधर सीधा बनाया वो इधर उल्टा बनेगा, जो इधर उल्टा है वो इधर सीधा बनेगा। तो यहाँ पर लास्ट का फंदा मेरा सीधा आया है, तो अब हम इसे उल्टा बुनेंगे। तो देखिए ये एक उल्टा आ गया, धागा पीछे, ये वाला फंदा सीधी साइड पर हमारा उल्टा है तो यहाँ पर ये हमारा सीधा हो जाएगा। तो देखिए एक उल्टा एक सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, ऐसे करते हुए इस सिलाई को हम बुन लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे हमने ये दो सिलाइयाँ बनाई हैं, एक उल्टा और एक सीधा, थोड़ा थोड़ा सा हमारा ये बॉर्डर दिखना शुरू हो गया है। इन्हीं दो सिलाइयों को दोहराते जाएँगे और ये जो बॉर्डर है कम से कम इसे तीन इंच बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें ये पूरा तीन इंच का बॉर्डर बनाया हुआ है। तो आप भी इसी तरह से तीन इंच बॉर्डर तैयार कर लीजिए। मैं भी ये बॉर्डर बना लेती हूँ, फिर इसमें हम फंदे बढ़ाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये तीन इंच बॉर्डर बना के तैयार कर लिया है। अब इसमें हम फंदे बढ़ाएँगे। तो 48 फंदे हमने यहाँ पर डाले थे और 12 फंदे अब हम इस पूरी सिलाई में बढ़ा देंगे तो हमारे पास 60 फंदे हो जाएँगे। तो अब मैंने ये 9 नंबर की सिलाई ले ली है और इसमें फंदे हम सीधी या उल्टी किसी भी साइड से बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ऊपर हमने सिर्फ सीधी उल्टी सिलाइयाँ ही बनाई हैं। तो मैं इसमें सीधी साइड से फंदे बढ़ा रही हूँ। तो ये देखिएगा, इस तरह से पहले आप एक और ये दो फंदे बना दीजिए। उसके बाद यहाँ नीचे से एक लूप उठाइए और इसे सिलाई पर ले आइए और एक फंदा यहाँ पर बढ़ा दीजिए। तो अब हम देखिए यहाँ पर तीन से चार फंदे बनाएँगे और एक फंदा बढ़ा देंगे, यानी हमें बराबर बराबर के फंदे बुनते जाना है और फिर एक एक फंदा बढ़ा देना है। तो ये मैंने यहाँ पर देखिए दो फंदे बनाने के बाद एक बढ़ाया, फिर ये चार बना दिए हैं। फिर मैं यहाँ से इस तरह से एक लूप नीचे से उठाऊंगी और एक फंदा मैं ये यहाँ पर बढ़ा दूंगी और ये लूप के बाद हमने फंदा बढ़ा दिया है। फिर से हम वही चार से पाँच फंदे बनाएंगे और एक फंदा इसी तरह से बढ़ा देंगे। तो ऐसे करते हुए आपने पूरी सिलाई में यहाँ तक बारह फंदे बढ़ा देने हैं। और जैसे कि मान लिया आप ये वाली ऊन से बना रही हैं तो बॉर्डर में आपके होंगे 52 यानी बावन फंदे। तो आप तीन इंच का बॉर्डर बनाने के बाद तेरह फंदे इस सिलाई में बढ़ा दीजिए तो ऊपर आपके 65 यानी पैंसठ फंदे हो जाएंगे। तो अब मैं ये पूरी सिलाई बुन लेती हूँ और इसमें मैं बारह फंदे बढ़ा देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरी सिलाई में बारह फंदे बढ़ा दिए हैं। तो आप यही कहीं पर चार, कहीं पर तीन और कहीं पर पाँच फंदे का गैप कीजिए और बारह फंदे पूरी सिलाई में बढ़ा दीजिए। अब उल्टी साइड से भी हम पूरी सिलाई को नौ नंबर की सिलाई से पूरा उल्टा बुन लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से दो सिलाइयाँ हमारी ये कंप्लीट हो गई है। सीधी साइड से हमने इसमें फंदे बढ़ा के सीधी सिलाई बुन ली और अब उल्टी साइड से पूरी सिलाई को उल्टा बुन लिया। अब ये जो हमारे साठ फंदे हैं इसमें से हम तीस फंदे सीधे बुन लेंगे। तो आप गिन के और इस तरह से तीस फंदे बना लीजिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, तीस फंदे मैंने ये बना लिए हैं, तीस फंदे हमारे इधर बच गए हैं। अब ये देखिएगा, ये इसका सीधे वाला हिस्सा है और ये इसका उल्टे वाला। तो इस तरह से सीधे से सीधा मिला देंगे। अब देखिए दोनों तरफ से आपको ऐसे उल्टा दिखाई देगा। अब आपने क्या करना है, एक गले वाली सिलाई ले लेनी है, क्योंकि ये धागा अब हमारा पीछे की तरफ जाएगा। अगर दोनों तरफ से ऐसे नोक होगी तो बुनने में आसानी हो जाएगी। तो ये एक सिलाई ले लीजिए, किसी भी नंबर की हो, सिर्फ एक बार हमें यूज करनी है। तो अब एक फंदा हम देखिए जो सिलाई हमारी तरफ है इसमें से ले लेंगे, फिर एक फंदा जो बैक साइड है वहां से ले लेंगे, फिर एक फंदा हम अपनी तरफ की सिलाई में से लेंगे और एक फंदा जो पीछे की तरफ है इसमें से लेंगे। फिर से एक फंदा अपनी तरफ की सिलाई का लेंगे, एक बैक साइड से लेंगे, फिर अपनी तरफ से, फिर बैक साइड से, फिर अपनी तरफ से, फिर बैक साइड से। ऐसे करते हुए ये सारे फंदे अब हमें इस सिलाई में कर लेने हैं इकट्ठे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से अब हमारा ये यहाँ पर डबल बनता जाएगा। और इसका हमें अब जो पार्ट बनाना है वो देखिए, ये जो हाथ होता है यहाँ तक का बॉर्डर हो गया है और ये इतना जो पार्ट होता है इसे हमें बुनना होता है। तो जिस किसी के लिए आप बना रही हैं तो एक दस्ताना बनाने के लिए पहले उसका आप नाप ले लीजिएगा। यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने इंच बनता हो उसको अब देखिए हम ऐसे बनाएंगे। अब यहाँ पर जो अपनी तरफ का फंदा है उसको हम इस तरह से उल्टा बुन लेंगे और ये देखिए आपको यहाँ पर बीच में गैप बन जाएगा, ऐसे दिखाई देगा। जो पीछे वाली सिलाई का फंदा है उसको हम बनाएंगे नहीं, उसको ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर से जो अपनी तरफ का फंदा है उसको हम उल्टा बुन लेंगे। बैक साइड से जो फंदा है उसको हम बिना बुने ऐसे उतार देंगे। फिर से अपनी तरफ जो फंदा है उसको हम इस तरह से बुनेंगे, पीछे की तरफ के फंदे को उतार लेंगे, फिर अपनी तरफ वाले फंदे को बनाएंगे, बैक साइड का जो फंदा है उसे हम उतार लेंगे। सिलाई मैंने वही अपनी यहाँ पर नौ नंबर की ले ली है। और ये देखिएगा फिर से फंदा हमारी तरफ का है, इसको बनाएंगे, पीछे की तरफ जो फंदा है उसे हम उतार देंगे। ये आपको अपने आप पता चलता जाएगा। ये देखिए इस तरह से जब आप अपनी तरफ का फंदा बुनेंगी तो यहाँ पर आपको ऐसे अंदर की तरफ देखिए छेद दिखेगा, ऐसे पता चल जाएगा। तो ये जो पीछे वाला फंदा है इसको उतार देना है। और अगर गलती से आपने इस पीछे वाले फंदे को सील दिया तो ये दस्ताना बीच में से सिल जाएगा। इसीलिए आपने ध्यान में रखना है, जो फंदा अपनी तरफ का है उसको बना देना है, पीछे वाले फंदे को उतार देना है। ऐसे करते हुए इस पूरी सिलाई को बुन लीजिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ तक पूरी सिलाई को बना लिया है। अब हम इसको ऐसे पलट लेंगे। ये वाली सिलाई भी अब हम ऐसे ही बनाएँगे। जो फंदा अपनी तरफ़ का है उसको हम बनाएँगे। देखिए ये पहला फंदा हमारी साइड का है, इसको हम बुन लेंगे। जो बैक साइड का है उसको हम उतार देंगे, इस तरह से बना लेंगे। फिर से जो बैक साइड का फंदा है इसको हम उतार देंगे, अपनी तरफ़ के फंदे को बना देंगे। बस आपने यही ध्यान रखना है कि जो पीछे वाला फंदा है उसको उतारना है, जो अपनी तरफ़ का फंदा है इसको हमें उल्टा बुनना है। फिर से बैक साइड के फंदे को उतार लेंगे, अपनी तरफ़ के फंदे को बना लेंगे। ये देखिए बैक साइड का फंदा जब आएगा तो यहाँ छेद आएगा। बस आपने ऐसे ही करते जाना है। बैक साइड के फंदे को स्लिप कर दीजिए और अपनी साइड के फंदे को आप बना लीजिए। फिर से बैक साइड के फंदे को स्लिप कीजिए, अपनी साइड के फंदे को बना लीजिए। ऐसे ही करते हुए एक बार इस साइड की सिलाई, एक बार इस साइड की सिलाई, ऐसे ही जब हम बुनते जाएँगे। और देखिए बीच बीच में आप इसमें ऐसे उंगली लगाकर देख लीजिए कि कहीं गलती से पीछे का फंदा तो नहीं बन गया है। पीछे का फंदा बन जाएगा तो बीच में से आपका यहाँ से सिल जाएगा। अब इसको बनाते हुए हमें ये वाली जो लेंथ है इतनी बनानी है। और ये देखिए जैसे कि मान लिया एक दस्ताना आप बनाएँगे तब तो या तो आप जो आप बना रही हैं उसी को ऐसे रख के और नाप लीजिए, या आप इंची टेप लीजिए और यहाँ रख के और यहाँ तक का आप नाप ले लीजिएगा इतना। तो मैं ये बिल्कुल full size बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इसकी ये फंदे बढ़ाने के बाद यहाँ तक जो लेंथ बनाई है वो ये देखिए मैंने ढाई इंच तैयार की हुई है। ढाई इंच बुनने के बाद फिर हमने इसमें ये अंगूठा बनाया है। तो अब आपने इसको ऐसे ही बनाते जाना है। अपनी तरफ के फंदे को बनाइए, बैक साइड के फंदे को स्लिप कीजिए और आप जिस किसी के लिए बना रही हैं उसका नाप लेकर और यहाँ तक के पार्ट को बुन लीजिए। तो मैं इसे ढाई इंच बना लेती हूँ क्योंकि ये बिल्कुल मैं full size बुन रही हूँ। तो इसे बुन लेती हूँ, फिर आपको ये अंगूठा निकालना बताऊँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे मैंने ढाई इंच तक बना लिया है। आप जिस किसी के लिए भी बना रही हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक उसके नाप का आप बना लीजिएगा। और जब आप एक दस्ताना बनाएँगी तो इस तरह से नाप लेकर बना लेंगी, लेकिन आप जब दूसरा दस्ताना बनाएँ तो पहले वाले को इस तरह से उल्टा करके रख लीजिएगा और फिर उससे आप इस तरह से रख के नाप लीजिएगा। अगर आप इस वाले दस्ताने को सीधा रखेंगी और फिर दूसरे वाले का नाप लेंगी तो आपके दस्ताने छोटे या बड़े हो जाएँगे, इसलिए जो नाप लेना है वो उल्टा करके ही लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इसे ढाई इंच तक बुन के तैयार कर लिया है। ये हमारा ढाई इंच हो चुका है।
और जब आप इसे इतना बुन लेंगी तो इस तरह से आप इसके अंदर उंगली डाल के ज़रूर देख लीजिएगा कि कहीं आपका ये जो दस्ताना है अंदर से सिल ना गया हो। अब इसमें हम अंगूठा बनाएँगे। दोनों ही दस्ताने में हम अंगूठा देखिए, ये जो इसकी ओपन वाली साइड है इस तरफ़ निकालेंगे। हमारे पास साठ फंदे हैं तो साठ फंदे यानी चार उंगली एक अंगूठा, बारह बारह फंदे हमारे पाँच जगह डिवाइड हो जाएँगे। तो यहाँ पर हम बारह फंदे में अंगूठा बनाएँगे, क्योंकि देखिए एक ही साइड पर हम बना रहे हैं। इस हाथ में हम जब हम पहनेंगे तो ऐसे हो जाएगा, दूसरे हाथ में पहनेंगे तो ऐसे हो जाएगा। तो यानी जो हमारी ये सिलाई वाली साइड आएगी दोनों की देखिए अंदर की तरफ़ हो जाएगी। तो यहाँ पर हम बारह फंदे में अंगूठा बनाएँगे। तो जो हमारा अपनी तरफ़ का फंदा है उसको हम बुन लेंगे, जो बैक साइड का फंदा है उसको हम इस तरह से उतार लेंगे। फिर जो हमारी तरफ़ का फंदा है उसको बुन लेंगे और पीछे वाले फंदे को उतार देंगे। तो देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अपनी तरफ़ के फंदे को बनाएँगे पाँच, पीछे वाले फंदे को उतार देंगे छः, अपनी तरफ़ के फंदे को बनाएँगे सात, पीछे वाले फंदे को उतारेंगे आठ, इस फंदे को बनाया नौ, बैक साइड वाले को उतार दिया दस, अपनी तरफ़ के फंदे को बनाया ग्यारह और इस फंदे को हम उतार देंगे बारह। तो ये बारह फंदे में हम अंगूठा बनाएँगे। तो इन फंदों को हम छोड़ देंगे और यहीं से टर्न कर लेंगे और अब हम इन्हीं बारह फंदे को फिर से बुनेंगे। तो जो हमारा अपनी तरफ़ का फंदा है उसे ही हम बनाएँगे, पीछे वाले फंदे को उतार देंगे। बस हमने इन्हीं सिलाइयों को दोहराते जाना है। ये ध्यान में रखना है कि जो फंदा हमारा बैक साइड का है उसको उतारना है, जो अपनी तरफ़ का फंदा है उसको हमें बुनना है। तो ऐसे ही बुनते हुए अंगूठे की जितनी हमारी लेंथ है उतना ही इसको बुनना है। आप इसका नाप ले लीजिए। जब आप एक दस्ताना बनाएँगी तो जिसके लिए बना रही हैं, ये देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक जितनी भी लेंथ बनती है आप इंची टेप से नाप लीजिएगा। अगर आप ऊन से नापेंगी तो वो खिंच भी जाएगी, इसलिए आप इंची टेप को रख के देख लीजिएगा कि कितनी लेंथ बनती है। जिसके लिए भी बना रही हैं जितनी लेंथ उसकी बनती हो उतनी ही अब हम इस अंगूठे की बनाएँगे। तो अब हमें अपनी तरफ़ का फंदा बुनना है, बैक साइड का फंदा उतारना है। ऐसे ही करते हुए मैं इसकी लेंथ पूरी कर लेती हूँ। तो ये देखिए इस वाले दस्ताने में मैंने जो लेंथ बनाई है वो देखिए यहाँ से यहाँ तक ये मैंने तीन इंच बनाई है। तीन इंच बुनने के बाद इस तरह से राउंड में हमने फंदे बाइंड ऑफ़ किए हैं। तो अब इस वाले दस्ताने में भी मैं इसे तीन इंच तक बुन लेती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे मैंने तीन इंच तक बना लिया है। इंची टेप से नाप कर देखना हो तो आप इस तरीके से नाप लीजिए। और पहले वाले दस्ताने से नापना हो तो ये देखिएगा, इस तरीके से रखिएगा और आप ऐसे नाप लीजिएगा। अब हमें इन फंदों को यहाँ से बंद करना है। तो देखिए कैसे करना है, ध्यान से देख लीजिएगा। यहाँ पर हम तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। अब ये वाला फंदा बैक साइड का है, इसे हम उतार लेंगे, अपनी तरफ के फंदे को बना देंगे, बैक साइड के फंदे को उतारेंगे, अपनी तरफ के फंदे को बनाएंगे, फिर से बैक साइड के फंदे को हम उतार लेंगे और अपनी साइड के फंदे को बना लेंगे। अब ये जो तीन फंदे हैं लास्ट में, इन तीन का हम यहाँ एक फंदा ऐसे बना देंगे। अब आज ये उल्टी साइड पर, यहाँ पर भी हम तीन का एक करेंगे। तो तीन फंदे हम एक साथ लेंगे और तीन का यहाँ पर एक फंदा बना देंगे। ये जो बैक साइड का फंदा है इसको हम उतारेंगे, अपनी तरफ के फंदे को बना लेंगे। और ये देखिए लास्ट में जो तीन हैं, इन तीन का भी हम यहाँ पर एक फंदा ऐसे बना देंगे। अब यहीं से हम टर्न करेंगे, चार फंदे बच गए हैं। अब दो फंदे का यहाँ एक फंदा बनाएंगे, देखिए ऐसे, फिर दो का एक करेंगे। अब ये जो दो फंदे बच गए, इन दो का अब एक कर देंगे। तो इस तरह से जैसे कि हमारे अंगूठे की गोलाई होती है, ऐसे ही हमारे फंदे यहाँ से बंद हो गए हैं। अब इसके बीच में से हम ऊन को निकालेंगे और खींच के टाइट कर देंगे। और ये देखिए टाइट करने के बाद अगर हम धागे को यहीं से काट देंगे तो ये नोट फिर बार-बार धुलने पर खुल सकती है। इसलिए देखिए यहाँ थोड़ा सा नीचे से ऐसे सिलाई डालेंगे जैसे हम फंदा बनाने के लिए या उठाने के लिए डालते हैं। इस तरह से इसमें से एक फंदा बनाएंगे, इसके बीच में से ऊन को निकालेंगे और पक्का कर देंगे। फिर एक बार फिर से हम ऐसे इस सिलाई को डाल के फंदा बनाएंगे और पक्का कर देंगे, फिर हम काट देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अंगूठा इसका हमारा बन गया है। अब हमें इसकी ये हथेली बनानी है। तो अब देखिए हम यहाँ पर धागा जॉइंट करेंगे और धागा जॉइंट करने के लिए देखिए ये यहाँ पर एक छेद बन जाता है, इसलिए हम दोनों तरफ से देखिए एक इधर से और एक इधर से इस तरह से हम सिलाई डालेंगे ताकि यहाँ पर ये हमें बाद में सुई से ना सीलना पड़े। तो ये हो गया एक एक। हम इसके नीचे से एक एक धागा और लेंगे, यानी दो धागे इधर से और दो धागे हमारे उधर से हो जाएंगे। इनके ऐसे सिलाई डालेंगे।
ऊन को ऐसे लेंगे और सिलाई के ऊपर लपेट कर हम ऐसे धागे को निकाल देंगे। तो दो धागे इधर के और दो धागे इधर से ऐसे हमारा ये धागा निकल गया है। आप यहाँ पर तीन से चार नोट लगाइए बिल्कुल टाइट, ताकि यहाँ से ये धागा खुलने ना पाए। तो इस तरह से बिल्कुल टाइट धागा बांध लीजिए। तो ये देखिए धागा हमने यहाँ पर बांध लिया है। अब हमें ठीक वैसे ही बुनना है कि जो हमारी तरफ का फंदा होगा उसको हम ऐसे बना लेंगे और जो पीछे वाली सिलाई का फंदा होता है बैक साइड का, इसको हम उतार देंगे। फिर अपनी तरफ के फंदे को बनाएंगे और पीछे वाले फंदे को हम ऐसे उतार देंगे। ऐसे ही हमने इसको बुनते जाना है। और ये देखिएगा, इस अंगूठे से और इस उंगली तक की जितनी भी लेंथ हो जिसके लिए बना रही हैं वो नाप आप रख लीजिएगा। ये देखिएगा, मैंने इसे यहाँ से और यहाँ तक दो इंच बनाया है। तो अब मैं इसे दो इंच बुन लेती हूँ। फिर इसमें हम ये जो हमारी उंगलियाँ हैं इनको बनाएंगे। तो आप ऐसे ही करते जाइएगा, अपनी तरफ के फंदे को बनाइए, पीछे की साइड के फंदे को उतारिए और बीच-बीच में आप इसमें इस तरह से हाथ डाल के ज़रूर देख लीजिए। अगर गलती से भी बैक साइड का फंदा हमने बुन दिया तो ये यहाँ से सिल जाएगा। तो अब मैं इसे आगे यहाँ तक बुन लेती हूँ, फिर मैं इसको आपकी उंगलियाँ बुनना बताऊँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे मैंने ये दो इंच बना लिया है। इंची टेप से नाप कर देखना हो तो आप ऐसे नाप लीजिए और एक दस्ताना जब आपका पूरा हो जाए तो आप इसे ऐसे रख लीजिएगा। ये देखिएगा, ये हमारा यहाँ तक का बन गया है। अब इसमें हम ये उंगली बनाएंगे। तो सबसे पहले हम ये वाली उंगली बनाएंगे। तो हमारे पास अब ये अड़तालीस फंदे हैं और जैसे कि आप नॉर्मल वाली ऊन से बनाएंगी तो बावन फंदे आपके यहाँ पर होंगे, तेरह फंदे आप बढ़ा देंगी तो आपके पैंसठ फंदे होंगे। फिर आपके तेरह फंदे यहाँ अंगूठे के और तेरह तेरह फंदे चारों उंगली के हो जाएंगे। तो इस तरह से आप उसमें डिवाइड कर लीजिए। यहाँ पर हमारे साठ थे तो बारह फंदे से अंगूठा बनाया, बारह बारह फंदे से हम ये चारों उंगली बनाएंगे। तो अब हम यहाँ पर बारह फंदे बुनेंगे। देखिए, अपनी तरफ के फंदे को बनाएंगे, पीछे का जो फंदा है उसे हम उतार देंगे। फिर देखिए इस अपनी तरफ के फंदे को बुन लेंगे, बैक साइड के फंदे को स्लिप करेंगे, अपनी तरफ के फंदे को बुन लेंगे, बैक साइड के फंदे को स्लिप करेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और इस फंदे को हम बना लेंगे। तो यहाँ हमारे ये सात फंदे हो गए। इस फंदे को हम स्लिप करेंगे आठ, अपनी तरफ के फंदे को बनाएंगे नौ, बैक साइड के फंदे को स्लिप करेंगे दस, अपनी तरफ के फंदे को बनाएंगे ग्यारह और बैक साइड के फंदे को स्लिप कर देंगे तो बारह। अब ये हमारे इस वाली उंगली के फंदे हो गए हैं। अब हम यहीं से टर्न कर जाएंगे और देखिए फिर से अपनी तरफ के फंदे को बनाएंगे, बैक साइड वाले फंदे को स्लिप करेंगे। ऐसे ही अब हमें इस उंगली की लेंथ बनानी है। तो आपने ये ध्यान रखना है, सिर्फ फंदा अपनी तरफ का बुना जाएगा और बैक साइड का स्लिप होगा। तो इन्हीं बारह फंदे को देखिए, ये जैसे हमने इतनी लेंथ बनाई है उसी हिसाब से बुनना है। मैंने इस उंगली की जो लेंथ बनाई है वो ये देखिएगा, तीन इंच से ज़्यादा है, लगभग साढ़े तीन इंच बनाई है मैंने। तो साढ़े तीन इंच अब मैं ये वाली लेंथ बनाऊंगी। अगर आप किसी के लिए बना रही हैं, उनकी उंगलियों की लंबाई इतनी नहीं है, तो आप इस तरह से देखिएगा, नाप ले लीजिएगा। तीन इंच हो तो तीन इंच बनाइए, साढ़े तीन हो तो साढ़े तीन बनाइए। तो अब मैं ये साढ़े तीन इंच बुन लेती हूँ। साढ़े तीन इंच बुनने के बाद जैसे मैंने आपको ये अंगूठे के फंदे बंद करने बताए हैं, वैसे ही इन फंदों को बंद कर देंगे। फिर ये वाली उंगली हमारी पूरी हो जाएगी। फिर जैसे मैंने यहाँ पर धागा आपको जॉइंट करना बताया, फिर ये उंगली बनाने के बाद हम यहाँ से धागा जॉइंट करेंगे। फिर हम बारह फंदे से ये वाली उंगली बनाएंगे। ये वाली उंगली देखिए, इस उंगली से सबकी बड़ी होती है, तो फिर इस उंगली को हम इससे थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। फिर इसको आपको नाप लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक आपको हिसाब आ जाएगा कि इस उंगली से हम ये वाली उंगली की लंबाई थोड़ी सी ज़्यादा करेंगे। फिर जैसे हमने ये फंदे बाइंड ऑफ किए थे ऐसे ही इनको कर देंगे। फिर से धागा जॉइंट करेंगे और बारह फंदे से हम ये वाली उंगली बुनेंगे। फिर ये वाली उंगली देखिए हमारी इस उंगली से थोड़ी सी बड़ी होती है और इससे छोटी होती है, तो उसी हिसाब से इससे हम ये थोड़ी सी छोटी बना देंगे। फिर बारह फंदे लास्ट के बचेंगे, उससे हम अपनी ये चिट्टी वाली उंगली बनाएंगे। तो इसकी लेंथ जो है देखिए इसी हिसाब से इनसे छोटी होती है, तो आप जिसके लिए बना रही उसका नाप भी कर सकती हैं। तो मैंने जो सारी इनकी लेंथ बुनी है ये देखिए, ये साढ़े तीन है और ये हमारी चार है, ये हमारी पौने चार है और ये तीन इंच है। तो मैंने इस तरह से ये बनाई है। तो अब मैं ये सारी उंगलियां बना लेती हूँ, फिर मैं आपको इस दस्ताने की फाइनल लुक दिखाऊंगी कि कैसे इसकी लुक आई है। तो आप भी जैसे मैंने बताया है इसी तरह से ये चारों उंगलियां बना लीजिए। फंदे मैंने यहाँ पर आपको बाइंड ऑफ करने बताए हैं, बिल्कुल सेम तरीके से सभी उंगलियों के फंदे बंद करने। तो मैं इसे पूरा कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे बने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दूसरा दस्ताना भी हमारा इस तरह से बनके तैयार हो गया है। अब हमें इसकी ये वाली सिलाई करनी है। तो ये वाला जो धागा था इसी को मैंने यहाँ से कट करके और पहले यहाँ पर एक नोट लगाई है और फिर इसे सुई में डाल लिया है। तो अब हम देखिए इसकी सिलाई करेंगे। तो सबसे पहले आप इस तरह से ये दोनों जोड़ इसके अच्छे से मिला दीजिए ताकि यहाँ से ये ना खुले। और उसके बाद हम इसमें बारीक बारीक टाँका लगाते हुए यहाँ तक इसकी सिलाई कर देंगे।
तो ये देखिए, इस तरह से यहाँ से बिल्कुल बारीक सिलाई करनी है, ज़्यादा मोटी सिलाई नहीं होनी चाहिए। मैं थोड़ी सी इसकी सिलाई आपको करके भी बता देती हूँ। ये एक एक फंदा जो हमारा एडजस्ट स्टिच होता है, इसी में आपने ऐसे सुई डालनी है और इसको सीलती जाना है। फिर ऐसे सुई डालिए और बारीक टाँका लेते हुए ऐसे सिलाई कर दीजिए। तो मैं इसकी सिलाई कर देती हूँ और सिलाई करने के बाद फिर इसको हम सीधा कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर सा दस्ताने का पेयर बनके तैयार हो गया है। अगर आपको ये दस्ताने पसंद आए हों, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.